हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम 18 फरवरी 2021 के Current Affairs करेंगे और देखेंगे कौन सी खबरें मुख्य रही हैं जिनके ऊपर एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सो ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिया गया बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी हर वीडियो का अपडेट नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप उस वीडियो को देखकर लाभ उठा सकें। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आज के क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पुलगोरू वेंकट संजय कुमार किस राज्य के हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं? जो पुलगोरू वेंकट संजय कुमार हैं वो किस राज्य के हाई कोर्ट यानी कि उच्च अदालत के नए मुख्य न्यायाधीश वहाँ के जो चीफ जस्टिस हैं बने हैं? ये मणिपुर के हैं, मणिपुर हाई कोर्ट के बने हैं पुलगोरू वेंकट संजय कुमार। और मणिपुर की जो कैपिटल है वो इम्फॉल है। और अगर मणिपुर की भारत में स्थिति के बारे में बात करें तो ये भारत के उत्तर पूर्वी हिस्से में पड़ता है, नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में पड़ता है मणिपुर। सो इसकी कैपिटल इम्फॉल है और ये भारत के नॉर्थ ईस्ट एरिया में पड़ता है, उत्तर पूर्वी एरिया में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जूट बीज वितरण योजना जो है किसने शुरू की है? आपको पता ही होगा जूट एक फसल है। जूट बीज वितरण योजना जो है किसने शुरू की है? ये स्मृति ईरानी ने की है। और स्मृति ईरानी जो है एमपी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं अमेठी से और केंद्रीय मंत्री भी हैं। और अब हम बात कर लें जूट के बारे में। जूट जो है ये सबसे सस्ती प्राकृतिक फाइबर में से एक है। और ये जूट जो फसल है कौन सी मिट्टी में पैदा होती है, उसके लिए जलोढ़ मिट्टी चाहिए और इसके लिए जो टेम्परेचर है वो 20 से 40 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। और अगर जूट की फसल के बारे में बात करें तो उसके रंग और उच्च नगद मूल्य के लिए इसको गोल्डन फाइबर भी कहा जाता है। इसको गोल्डन फाइबर कहने का एक रीज़न ये भी है क्योंकि ये सबसे सस्ती भी मिलती है और एक कुदरती फाइबर है, प्राकृतिक रूप में मिलती है जो। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आईपीएल टीम जो किंग्स इलेवन पंजाब है ने अपना नाम बदलकर क्या रखा है? आपको पता ही होगा आईपीएल में 8 टीमें होती हैं, उसमें जो पंजाब की ओर से टीम खेलती है उसका नेम पहले था किंग्स इलेवन पंजाब।
किंग्स इलेवन पंजाब था। सो, जिसको शॉर्ट में किंग्स के आर के एक्स आई और पी जे ये रोमन अंक है इलेवन पंजाब शॉर्ट में लिखा जाता था। और इसके जो पिछले साल के जो टी ट्वेंटी हुआ है उसके जो कैप्टन थे उनका नेम था के एल राहुल। के एल राहुल जो थे विकेट कीपर बल्लेबाज थे। और अभी इन्होंने जो अपना नेम रखा है वो क्या रखा है? पंजाब किंग्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिल्ली पुलिस का 74 जो स्थापना दिवस है कब मनाया गया? जो दिल्ली पुलिस की स्थापना हुई उसका जो चौहत्तरवां जो स्थापना दिवस है कब मनाया गया? ये 16 फरवरी को मनाया गया है। और दिल्ली पुलिस का जो गठन हुआ था वो 1861 में हुआ था, जब ब्रिटिश लोग भारत पर शासन करते थे। और इसको जो नेम मिला वो दिल्ली पुलिस वाला वो 16 फरवरी 1948 को 1948 को मिला, जब देश आज़ाद हो चुका था और कुछ मंथ हुए थे तब इसका गठन हुआ था। सो, इसका जो दिल्ली पुलिस का सिद्धांत है उसका क्या सिद्धांत है? वो है शांति, सेवा और न्याय। और ये दिल्ली पुलिस किसके अंडर काम करती है? ये भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंडर जो है काम करती है। ये दिल्ली स्टेट के चीफ मिनिस्टर के अंडर नहीं है। ये दिल्ली पुलिस जो है सेंट्रल जो गवर्नमेंट है उसका गृह मंत्रालय है उसके अंडर है। यानी कि जो गृह मंत्रालय के जो मंत्री हैं अमित शाह जी, उनके अंडर जो है दिल्ली पुलिस है काम करती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला किस देश के दो दिवसीय यात्रा पर गए हैं? जो हमारे विदेश सचिव हैं हर्षवर्धन श्रृंगला किस देश के दो दिवसीय यात्रा पर गए हैं? वो रूस की यात्रा पर गए हैं और रूस की जो कैपिटल है उसका नेम है मॉस्को और जो वहाँ के राष्ट्रपति प्रेसिडेंट हैं उनका नेम है व्लादिमीर पुतिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और एक बात, रूस जो है एरिया में सबसे बड़ा देश है विश्व का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसने ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है? जो ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है वो हमारे रक्षा मंत्री डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने किया है। आपको ये भी याद रखना होगा, ई छावनी पोर्टल लॉन्च किसने किया है? राजनाथ सिंह जी ने किया है। और राजनाथ सिंह जी कौन है? ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश की टी टीम ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली जो पहली टीम बनी है? हम सभी को पता है कि जो इंटरनेशनल मैच होते हैं, एक तो टी ट्वेंटी होते हैं, एक टेस्ट होते हैं, एक ओडीआई होते हैं।
सो, जो टीम ने टी ट्वेंटी मैच जो होते हैं उनमें सौ अंतर्राष्ट्रीय जो मैच हैं उसको जीतने वाली पहली टीम बनी है वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है और इसकी जो कैपिटल है वो इस्लामाबाद है और जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं उसका नेम है इमरान खान। हाल ही में पाकिस्तान ने बाबर क्रूज मिसाइल भी लॉन्च की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम ने किस पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज ने सभी प्रारूपों में संन्यास ले लिया है? जो भारतीय क्रिकेट टीम के सभी प्रारूप हैं, जैसे टी ट्वेंटी है, ओडीआई है या टेस्ट है, उसके सभी फॉर्मेट में से संन्यास ले लिया है। और वो विकेट कीपर बल्लेबाज थे, उसका नेम है नमन ओझा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस खेल प्राधिकरण को लाइव स्ट्रीमिंग के लिए ड्रोन उड़ाने की अनुमति दी गई है? ऐसा कौन सा खेल है, प्राधिकरण है जिसको लाइव स्ट्रीमिंग के लिए ड्रोन उड़ाने की अनुमति दी गई है? वो बीसीसीआई है, जिसकी फुल फॉर्म है भारतीय cricket control board. Next question देखते हैं, आईएसए की विशेष सभा के लिए नए महानिदेशक कौन बने हैं? जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसकी जो विशेष सभा होनी है उसके जो महानिदेशक बने हैं वो अजय माथुर जी हैं। सो होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट डे नेक्स्ट डे के Current Affairs के साथ। सो तब तक के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर कोई आप रिव्यू देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू रखें। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।